है दोस्तों विल्कम पूट टेक डिजैन स्टेडी तो आज मैं आपसे बात करूँगा अब प्लास्टिक मोल्ड टेक्नोलोजी के अंदर एक नया टॉपिक है जो है ड्राफ्ट एंगल ठीक है तो बैसिकली ड्राफ्ट एंगल क्या होता है और ड्राफ्ट एंगल का यूज हम म एक ड्राफ्ट होता है जनरली जो ड्राफ्ट होता है प्लास्टिक मट्रियल के लिए या फिर आपको किसी भी मट्रियल को मान सकते हो अभी आप मैडल भी ले सकते हो तो उसमें जो जनरली ड्राफ्ट एंगल होता है वह 1.2 डिग्री से 5 डिग्री तक हो सकता है ठीक है तो म वो material की उपर depend करता है और उसके साथ component की wall thickness की उपर depend करता है और साथ ही जाथ कोन सी molding process हम use कर रहे हैं तो उसके उपर भी draft angle depend करेगा ठीक है अब basically हमको draft angle कहां पर दे रहा है किसी component की जब जो parting line होती है parting line के जो perpendicular जो भी surface से जो face रहेगा उसमें हम draft angle देते हैं जिसे कारण वो core और cavity से आसानी से eject हो सके आसानी से निकल सके ठीक है basically जब भी plastic material को आप mold में create करते हो या उसके impression में आप उसको create करने के बाद जब वो cool होता है कूल होने के बाद जब एजेक्ट होता है तो वो कुछ ने कुछ श्रिंग होता है तो श्रिंकेचे कारण उस material की श्रिंकेचे कारण वो component कोर में चिपकने की कोईश करता है तो इस कारण से वो उसके अंदर fix होने की कोईश करता है और हम इसलिए tap on angle या draft angle को देते हैं ताकि वो उसमें आसानी से उससे निकल सके तो basically thermoplastic अगर हम plastic की बात करें तो plastic दो तरह के होते हैं एक thermoplastic होता है thermoset होता है तो हम thermoplastic की बात करेंगे तो thermoplastic में जो general draft angle होता है वो 1 by 2 degree to 3 degree होता है ठीक है और उसके बाद जो भी arrive या bosses या gusset हम provide कराते हैं कैसी भी component के अंदर उसकी stress को बढ़ाने के लिए तो उसमें जो taper angle होता है वो 1 by 2 degree to 5 degree तख हो सकता है ठीक है जो component की अंदर जो draft angle होता है जो container ढहेंगे जो आपको यहां पर diagram में दीख रहा है उसके बाद जो outer side हो जो की cavity portion में जो आता है ठीक है उसको हम बहींगे external draft angle ठीक है जो आपको को अँ Caira डिख रहा होगा तो इस तरह से ड्राफ्ट एंगल बहुत इंप्टण एक साट में किसी भी मोल्ड बहुत ऐगर से घृत होग सकता है कि की ड्राफ्ट एंगल के बारे में मैंने आपको इंफूमेशन अगर आपको हमारे लेक्चर पसंद आते हैं और अगर आप आप इसी तरह से information कुछ चाहते हैं, आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हो, और notification के लिए bear icon को press करो, तो आपको जो भी मेरे latest video होंगे, उसके update आजाएगे, ठीक है, तो अख्रे लेक्शन मिलते हैं, तब तक के लिए, बाई!